प्रिय छात्रों, नमस्कार। प्राणीशास्त्र की कक्षा में आपका हार्दिक अभिनंदन। आज हम जैव विकास के प्रमाण की श्रृंखला में जीवों के भौगोलिक वितरण से प्रमाण और वर्गिकी से प्रमाण का अध्ययन करेंगे। अध्ययन के साथ चर्चा भी करेंगे। इस विषय पर चर्चा आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। मैं प्रेम सिंह चौहान से आचार्य प्राणीशास्त्र, सेठ रंगलाल कोठारी राजकीय महाविद्यालय राजसमंद से बीएससी तृतीय वर्ष के थर्ड पेपर में, जिसे हम इवोल्यूशन कहते हैं, उसके अंतर्गत उद्विकास में। जीवों के भौगोलिक वितरण से प्रमाण की सबसे पहले अपन बात करेंगे। इसको इंग्लिश में कहें तो कहते हैं evidences from geographical distribution of the animals. इस प्रकरण का स्टडी हम दो बिंदुओं में विभाजित करके करेंगे। पहला, जीवों के महाद्वीपों पर वितरण को, और दूसरा, जीवों का असतत वितरण को। जीवों में महाद्वीपीय वितरण की यदि हम बात करें तो उत्तरी गोलार्ध के प्रमुख महाद्वीपों जैसे कि उत्तरी अमेरिका और यूरेशिया में लगभग समान प्रकार का प्राणीजात पाया जाता है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध के महाद्वीपों जैसे कि दक्षिणी अमेरिका है, अफ्रीका है और ऑस्ट्रेलिया के प्राणीजात को यदि हम देखें तो उनमें बहुत अधिक अंतर मिलता है। इनों में अंतर पाए जाने, इसी अंतर को हम विविधता कहेंगे, डाइवर्सिटी। इस डाइवर्सिटी का कारण यह माना जाता है कि स्तनधारियों का विकास जो है वो उत्तरी गोलार्ध में प्रारंभ हुआ, जहाँ से ये दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका तथा ऑस्ट्रेलिया में प्रवास कर गए हैं। किंतु इन महाद्वीपों में कोई भी पारस्परिक संपर्क नहीं हुआ और पारस्परिक संपर्क नहीं होने के कारण ये जंतु ज्योग्राफिकल आइसोलेशन में आ गए। भिन्न भिन्न पर्यावरण की परिस्थितियों में ये परिवर्तित होने लगे या अनुकूलित होने लगे। अर्थात हम यूँ कह सकते हैं, उन महाद्वीपों के पर्यावरण के अनुरूप इनका प्राणीजात अलग-अलग दिशा में विकसित होता गया। उत्तरी गोलार्ध में उत्तरी अमेरिका तथा यूरेशिया के बीच में केवल एक उथला सा बेरिंग जल डमरू मध्य है, जिसने प्राचीन काल में स्थल सेतु का कार्य किया है। अतः इन दोनों के इन दोनों महाद्वीपों के प्राणी जात में विनिमय होता रहता था। यही कारण है कि उत्तरी गोलार्ध में उपस्थित जो महाद्वीप हैं, उन महाद्वीपों में प्राणी जात में बहुत अधिक समानताएँ मिलती है। दूसरा बिंदु के अंतर्गत हम कह रहे थे कि discontinuous distribution of the animal, असतत वितरण। यदि हम जीवों के वितरण से ही विकास को प्रमाण प्रस्तुत करना चाहते हैं तो हम ये देखते हैं कि भौगोलिक दृष्टि से अलग-अलग देशों में भी कभी-कभी एक ही प्रकार के जीव जंतु तथा पौधे पाए जाते हैं, तो कभी-कभी समान जलवायु वाले विभिन्न द्वीपों और महाद्वीपों की वनस्पति और प्राणीजात समूह में बड़ा अंतर होता है। डार्विन के विकासवाद को जीवों के वितरण के ऊपर ही आधारित माना जा सकता है। यह हम डिसकंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन में फिर तीन चार एग्जाम्पल हैं, चार एग्जाम्पल्स हमारे पास हैं, इन चार एग्जाम्पल्स को बात करेंगे। सबसे पहली बात करते हैं हम लंग फिशेस की, जिन्हें फुफ्फुस मछलियाँ कहते हैं। संसार भर में फुफ्फुस मछलियों के तीन जनरा हैं, तीन वंश हैं। तीनों ही वंश अलग-अलग महाद्वीपों में पाए जाते हैं। प्रोटोपटेरस अफ्रीका में पाई जाती है, नियोसिरेटोड ऑस्ट्रेलिया में और लेपिडोसाइरन दक्षिण अमेरिका में पाई जाती है। ठीक इसी तरह से शेर को देखें, शेर देहाती केवल भारत और अफ्रीका में मिलते हैं, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में शेर नहीं मिलते। जेबरा, जिराफ और दरियाई घोड़ा केवल अफ्रीका में पाए जाते हैं, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में नहीं। ऊँट की जाति की हम तुलना करें तो ऊँट की जाति उत्तरी अफ्रीका और एशिया में जो ऊँट होता है, जो उत्तरी अफ्रीका और एशिया में ऊँट है वही दक्षिण अमेरिका में लांबा के द्वारा प्रदर्शित है। ऑस्ट्रेलिया के मूल स्तनधारी केवल प्रोटोथीरिया और मेटाथीरिया वर्ग के प्राणी है। यूथीरिया या स्तनधारी जितने भी हैं वो सभी स्तनधारी मनुष्य के द्वारा वहां पहुंचाए गए हैं। इन कथाओं से हमें ज्ञात होता है कि प्राचीन काल में ऑस्ट्रेलिया व अफ्रीका स्थल सेतु द्वारा एशिया से जुड़े हुए थे तथा अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका से फुफ्फुस मछलियां इन सभी भागों में मिलती थी, किंतु भौगोलिक परिवर्तनों के कारण कुछ खास जगहों पर यह सीमित रह गई और शेष जगहों पर विलुप्त हो गई। यही कारण है कि मछलियां अलग-अलग महाद्वीपों में पाई जाती है। मार्सुपियलिया मेटाथीरियन स्तनधारियों में से केवल ऑस्ट्रेलिया में पाई जाने वाली कुछ ऐसा ही कारण है कि इन स्तनधारियों के विकास के पश्चात संभव है। ऑस्ट्रेलिया समस्त पृथ्वी से अलग हो गया। अलग हो जाने के पश्चात वे एशिया भूभाग में यूथीरिया स्तनधारियों के विकास के कारण मार्सुपियल्स या प्राणियों का विनाश हो गया, किंतु ये ऑस्ट्रेलिया में नहीं पहुंच पाए। इसके फलस्वरूप वहां पर मार चुकी सुरक्षित रहकर, वहाँ पर जीव स्पीसीज है वो सुरक्षित रहकर अलग ही ढंग से विकसित होकर जाने से नई नई जातियों का विकास हुआ। अब हम देखेंगे एविडेंसेस फ्रॉम टैक्सोनॉमी, वर्गिकी से प्रमाण। वर्गिकी में समान रचना और आकार वाले जितने भी समस्त जीव हैं उनको एक ही जाति या स्पीसीज में रखा जाता है। एक स्पीसीज के जो समस्त जीव होते हैं उनमें आपस में समानता होते हुए किंतु दूसरी जाति के जीवों से भिन्न होते हैं, तथापि कुछ जातियां में ऐसी समानता होती है जिनके आधार पर इन जातियों को एक वंश बनाती है। इसी प्रकार समान गुण वाले वंश एक फैमिली या कुल बनाते हैं। वंश गण में और गण फिर वर्ग में तथा वर्ग संघ में संगठित हो गए हैं। ये डिस्ट्रीब्यूशन या क्लासिफिकेशन की यूनिट्स है। जब हम, हम नीचे से स्टार्ट करते हैं स्पीसीज, फिर उसके बाद में genera, then order, then class, then phylum. तो उसी अनुरूप इन जीवों में जितनी समानता पाई जाती है उसके आधार पर इन विभिन्न जो वर्गीकरण की हायरार्की है उसमें इन जीवों को रखा जाता है। समस्त संघ भी संरचना की जटिलता के आधार पर उनको विन्यसित किया जाता है। वर्गीकरण की इस विधि से समस्त जंतुओं और पेड़ पौधों का वंश वृक्ष भी तैयार किया जा सकता है। इससे स्पष्ट होता है कि समस्त जीव एक ही प्रकार के मूल पूर्वजों से बने हैं तथा विभिन्न परिस्थितियों के अनुरूप विभिन्न प्रकार के जीवों का निर्माण हुआ है, किंतु फिर भी उनमें कुछ मूल गुण पाए जाते हैं जिनके आधार पर यह कहा जा सकता है कि किसी समय समस्त जीव समान रहे होंगे और परिस्थितियों के प्रभाव में इनमें परिवर्तन आने से नई नई जातियों का विकास हुआ होगा। वंश वृक्ष को देखने से यह भी ज्ञात होता है कि मनुष्य व अन्य सभी स्तनधारी, पक्षी, सर्प, छिपकली आदि को हम एक ही उपसंघ वर्टिब्रेटा में रखते हैं। आपको मैं बता दूं इन सब का एक ही संघ है जिसे हम कॉर्डेटा कहते हैं। कॉर्डेटा का उपसंघ वर्टिब्रेटा है जिसमें स्तनधारी, पक्षी, सर्प, छिपकली आदि आते हैं। यद्यपि देखने में ये सभी एक दूसरे से पूर्णतया भिन्न है, इसका कारण इसमें कुछ ऐसी समानताएं पाई जाती है जिनके आधार पर हम इनको एक साथ या उपसंघ वर्टिब्रेटा में रखते हैं। इसका मूल कारण नोटोकॉर्ड, नर्व कॉर्ड और फेरिंजियल गिल स्लिट्स है। ये तीन आधारभूत कॉर्डेट कैरेक्टर है, किंतु नोटोकॉर्ड जब वर्टिकल कॉलम में परिवर्तित हो जाती है तो वो वर्टिब्रेटा में आते हैं। इसीलिए यहाँ लेकर कहा है नोटोकॉर्ड, कलोम दरारें और खोखला नहीं खोखला तंत्रिका तंत्र इसमें पाई जाती है, जिनके आधार पर यह माना जा सकता है कि विभिन्न समूह में एक दूसरे से संबंध अवश्य रहा होगा। वर्गीकरण में जंतुओं समूह को इस आधार पर विन्यासित किया गया है कि उनकी आकार की जटिलता बढ़ती जाती है। वंश वृक्ष से यह भी ज्ञात होता है कि उभयचर वर्ग के जंतु मत्स्य वर्ग से, सरीसृप वर्ग के जंतु उभयचर वर्ग से, पक्षी वर्ग और स्तनधारी वर्ग के जंतु सरीसृप वर्ग से अधिक जटिल है। दूसरे शब्दों में हम यूँ कह सकते हैं कि उभयचरों का विकास मत्स्य वर्ग से, सरीसृपों का विकास मत्स्य उभयचर वर्ग से, पक्षी और स्तनधारियों का विकास सरीसृपों से हुआ है। आज के चर्चा में, आज के प्रकरण के अध्ययन में यहीं तक ये हमारी बात को हम समाप्त करते हैं। आज हम इसके बाद देखेंगे कि इसमें से असाइनमेंट क्या निकल कर आता है। हमारे पास असाइनमेंट जिसे हम गृह कार्य कहते हैं, दो क्वेश्चन इम्पोर्टेंट हम यहाँ पे बना रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, मछलियों के असमान वितरण से आप क्या समझते हैं, बतलाइए। मुख्यतः मछलियों में आप लंग फिशेस का एग्जाम्पल ले लें, प्रोटोपटेरस, लेपिडोसाइरन और नियोसेराटोड्स, तीनों की डिस्ट्रीब्यूशन जो अलग-अलग कंटिनेंट्स में, उनको इस एग्जाम, इस क्वेश्चन के आंसर में लिखना है। इसी को इंग्लिश में लिखाया गया है। ये फाइव की स्थान पर आप यहाँ पर मिस्टेक है, इसको आप वॉट पढ़ देना। इसको क्या पढ़ना है, what. What do you understand by discontinuous distribution of the fishes? The next question is वर्गिकी के प्रमाणों की व्याख्या कीजिए। वेरी इजी क्वेश्चन, आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। टैक्सोनॉमी की हायरार्की लिखनी है और हायरार्की के बाद में वंश वृक्ष का एग्जाम्पल देना है और उसके आधार पर आपको इसकी व्याख्या कर देनी है। इसी क्वेश्चन को इंग्लिश वर्जन हिंदी में देखें, write and short notes on the evidences from the taxonomy. This is all about this content and अपेक्षा करते हैं आज का वीडियो आपके लिए उपयोगी रहेगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you once again, thank you for watching this video. प्रिय छात्रों, मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूँगा कि प्रत्येक वीडियो को बनाने के लिए उसका कंटेंट बुक या इंटरनेट से लेने के पश्चात उसको गूगल डॉक्स में या राइटर में लिखना होता है, उसके बाद उसकी व्याख्या करनी पड़ती है डायग्राम के साथ में। तो हर एक वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, लेकिन आपकी तरफ से जो रेस्पॉन्स आ रही है वह बहुत कम है। इसलिए आपसे एक बार पुनः निवेदन है कि हर एक वीडियो को आप ध्यानपूर्वक सुनें, उसमें पूछे गया जो असाइनमेंट है उसको वापस सॉल्व करके व्हाट्सएप पे फीडबैक दें तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। Thank you once again, have a good day.